नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप जुड़ चुके हैं Live Bihar के साथ। मुख्यमंत्री nitish kumar आज बुधवार 22 दिसंबर से समाज सुधार यात्रा निकाल रहे हैं। इस यात्रा के जरिए वो समाज में फैली कुरीतियों के खिलाफ लोगों में जागरूकता फैलाने की कोशिश करेंगे। लेकिन मुख्यमंत्री nitish kumar के इस समाज सुधार यात्रा को लेकर अब प्रतिक्रियाएं भी आनी शुरू हो गई हैं। लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव तो कई दिन पहले से ही nitish kumar को निशाने पर लिए हुए हैं, लेकिन वहीं शादी के बाद से सोशल मीडिया पर नहीं दिखाई देने वाले tejashwi yadav भी अब मुख्यमंत्री nitish kumar के इस समाज सुधार यात्रा को देखते हुए एक बार फिर सोशल मीडिया पर एक्टिव हो गए हैं और कई तरह के सवाल मुख्यमंत्री nitish kumar से पूछ डाले हैं और कहा भी है कि समाज सुधार यात्रा से ज्यादा जरूरत है कि आप व्यवस्था सुधार करें। tejashwi yadav का यह पहला ट्वीट हम आपको दिखा रहे हैं, आप अपने स्क्रीन पर देखिए। वो लिखते हैं, 16 वर्षों के आदरणीय मुख्यमंत्री नीतीश जी, बिहार को समाज सुधार से अधिक व्यवस्था सुधार यात्रा की आवश्यकता है, क्योंकि व्यवस्था दुरुस्त होने से अधिकांश सामाजिक समस्याएं स्वतः दूर हो जाएगी। प्रदेश में प्रशासनिक अराजकता व्याप्त है, मानिए आपका सिस्टम पूर्णतः ध्वस्त हो चुका है। tejashwi yadav के इस ट्वीट के बाद tejashwi yadav का एक और ट्वीट आता है जिसमें वो मुख्यमंत्री nitish kumar से सवाल पूछते हैं। वो लिखते हैं कि मुख्यमंत्री जी, क्या बिहार की बदहाल शिक्षा, स्वास्थ्य व विधि व्यवस्था, महंगाई, भ्रष्टाचार, गरीबी, पलायन और बेरोजगारी सरकार की व्यवस्था संबंधित सबसे बड़ी सामाजिक समस्याएं नहीं हैं? आप इन सामाजिक खामियों, समस्याओं और प्रशासनिक विफलताओं पर यात्रा कर इन्हें दूर क्यों नहीं करना चाहते? तो tejashwi yadav का nitish kumar पर पहला ट्वीट व्यंग के रूप में आता है कि समाज सुधार नहीं, व्यवस्था सुधार करें, सामाजिक कुरीतियां अपने आप धीरे-धीरे खत्म होने लगेंगी। दूसरा ट्वीट जिसमें वो मुख्यमंत्री से सवाल पूछते हैं, बिहार में जो बदहाल शिक्षा है, बेरोजगारी है, पलायन है, स्वास्थ्य व्यवस्था है, इन सब पर। तो nitish kumar के समाज सुधार यात्रा को लेकर अब विपक्ष हमलावर है। साफ तौर पे विपक्ष ये बताना चाहता है कि nitish kumar केवल बेवजह यात्रा करते रहते हैं, उनके इस यात्राओं से कुछ ज्यादा फायदा ना बिहार की जनता को होता है और ना ही जो गरीब तबका है और ना ही जिस मकसद से यात्राएं nitish kumar करते हैं उसका कुछ फायदा दिखाई देता है। मुख्यमंत्री nitish kumar इस यात्रा से पहले, यानी समाज सुधार यात्रा से पहले भी बारह यात्राएं कर चुके हैं अलग-अलग तरीके के, लेकिन इसमें कभी भी बेरोजगारी, पलायन, शिक्षा, इस तमाम मुद्दों को लेकर यात्राएं नहीं की गई। 2020 विधानसभा चुनाव से पहले जब कोरोना काल नहीं आया था तब tejashwi yadav ने बेरोजगारी यात्रा निकाली थी और उसके बाद जब चुनाव आया तो tejashwi yadav ने युवाओं को 10 लाख नौकरियां देने का वादा भी किया, सरकार में नहीं आ पाए। एनडीए ने 19 लाख रोजगार देने का वादा किया, क्या हुआ ये आप सभी जानते हैं। लेकिन tejashwi yadav अभी भी उस बेरोजगारी मुद्दे को लेकर nitish kumar पर लगातार अटैक करते रहते हैं। बिहार में बेरोजगारी दर पहले से ज्यादा बढ़ रही है, लगातार बढ़ते ही जा रही है और नौकरियां सरकारी उतनी दिखाई नहीं देती हैं, जो पहले से आई हुई हैं वो भी जल्दी समय पर पूरी नहीं होती हैं। ऐसे में सरकार सीधे-सीधे विपक्ष के निशाने पर आता है, tejashwi yadav के निशाने पर, और tejashwi yadav हमेशा बेरोजगारी को लेकर nitish kumar से सवाल पूछते भी हैं और उन्होंने एक ऐलान भी किया है कि वो बहुत जल्द बेरोजगार रैला निकालने वाले हैं और उस रैले के जरिए nitish kumar के लिए समस्याएं कितनी खड़ी होंगी ये तो बाद का विषय है, लेकिन फिलहाल tejashwi yadav उसी बेरोजगारी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पलायन के मुद्दे को लेकर मुख्यमंत्री nitish kumar को घेरते नजर आ रहे हैं। अब बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।